खबर इंडिया 7 द्वायोग द्वारा जारी कार्यक्रम के हमसार सहारनपूर जिले के नगरिये निकाय में बुलंद शहर और बागपद जिलों के साथ आखरी चरन में 29 नवंबर को वोट डाले जाएंगे खास बात यह है कि सहारनपूर नगर निगम के चुनाव पहली बार होने जा रहे ही गौर तलब है कि सहारनपूर नगर निगम का गटन 2009 में हुआ था लेकिन परिसीमन फाइलन ना होने के चलते आज तक ही है चुनाव लंबित रहा नगर निकाय चुनाव की दुदुम्बी बजने के साथ सहरनपूर के लोगों में अपने मेयर का बेसबरिस्ते इंतजार है सहरनपूर का मेयर कैसा हूँ इस बारे में हमने कुछ लोगों से बात कि आईए जानते हैं कैसा मेयर चाहते हैं सहरनपूर के लोग मेरे हिसाब से सहारनपुर का मेयर ऐसा होना चाहिए जो इस शहर की तरक्की के लिए काम करें धर्म ये सब धर्म जाती की तरफ जादा ध्यान ना दे कर शहर की व्यवस्था को सुधारने में ध्यान दे तो वो बहुत अच्छा मेयर कहलाएगा मेरे हिसाब से सहारनपूर नगर में होने जा रहे मेयर के चुनाओं में इस समय सबसे बड़ा मुद्दा मेरे दरश्टी कॉंड में यातयात की समस्या है और यातयात पुलिस इससे निपटने में पुरी तरह सफल रही है तो अगर नया मेयर यातायात और ट्रैफिक के समस्या को प्रात्मीता के अधार पर तै करेगा तो सहारणपूर के लिए और यहां के लोगों के लिए बेहतर होगा इसके अलावा मद्दाता सामप्रदाई को और जातीगत अधार पर वोटिंग ना करें उम्मीद्वार की प्रष्ट भूमी और उसकी शेक्षिक योगता उसका समाज सेवा के लिए किया गया उठ्थान इन सारे कारियों को मद्दे नजर रखते हुए ही मद्दाता मद्दान करें ताकि बेहतर उम्मीद्वार चैनित होकर निर्वाचित होकर सामने आए मेर शेहर का प्रथम नागरिक होता है और लोग उसकी बात सुनते हैं उसके कहने पे चलते हैं उसे चुनते हैं उसे नैतिक मूल्यों का प्रहरी होना चाहिए क्योंकि जिस इंसान के पास नैतिक मूल्य हैं वो कभी कोई गलत काम कर रही नहीं सकता वो काम करेगा तो सारे के सारे सही करेगा ना रिश्वत खोरी करेगा ना घ्रिना करेगा ना नफरत करेगा किसी को कोई दुख नहीं देगा किसी को कोई परेशानी नहीं देगा और अलावा यहां कि निकार्शिया की Wcious naturel पॉर्म है सहानपूर का निकार्शिया data पाउं धोय नदी और धमोला कोवर हो जाए तो गंदगी से पीज़ाच हो ज़ए बीमारियां कम रहेगी तो स्वस्त मस्तिष्वास करता है। प्रशा संद्रव में केवल इतना कहना है कि वेक्ति ऐसा होना चाहिए इस पदेर के लिए जो जन साधरण के दुख शुक को देग सके उनकी फरशानीं का हल निकाल सके आस पास में जो भी शेहर के अंडर आस पास में जहां भी कम्या दिख रहे हैं उसको सुधार सके केवल प तो जनक जवाब नहीं मिलता, कारे पूरे नहीं होते। साहरानपुर का मेरी शाहिएर काम करें साहरानपुर का मुले कहनों की से एक जोट रहा है है और लोग यहां कह दो कोशित कर नहीं है कुछ ज़िए दंद्गिया का धेर लगा पड़ा हुआ है तो मेरे साब से राजनीती इसके उपर ना विल्कुल भी और मेर जो हमारा बने वो बिल्कुल राजनीती उपर उटकर काम करें मेरे हसाब से सर मेर का जो जहां साहरanपुर dicha ये तो सभी लोगों की शाथ लेकर चलने ओ और इसा नहीं हो हो कि मेर बनने के बाद छहेतर को बोल जाये जैसा कि हम लोग अक्सर देखते आये हैं कि विदायक बन गए और उस उस छेतर में जाए देखे इस्तिती क्या है उसमें विकास कारियों उसी हिसाब से कराए और ऐसा ना हो कि पब्लिक जो है अपनी शिकायतों का पिटारा वो जुका तूर है ऐसा ना हो मैं भगवान से प्रातना करता हूँ कि सारनपूर को ऐसा मेर मिले जो सारनपूर का चोमुकी विकास करा सके सारनपूर के लिए नही नही योजना हिला सके सारनपूर के तमाम आउटर आज गड़े से सड़कें परिपूटी हैं उनको गड़ा मुक्त कर सके और सारनपूर में आज जो विकास में बांदा पड़ रही है नया मेर ऐसा है जो साहरनपुर को चव मुखी विकास दे सके और वेपारी समाज के लिए नई-नई योजना इला सके ऐसा ही हमें मेर चाहिए साहरनपुर में पहली बार ओरे मेर की चुनाओ को लेकर चर्चाओ का बाजार गर्म है हर कोई चाहरा है कि शहर को एक ऐसा मेर मिले जो चहुन को विकास कर सके लेकि जनता दोवारा चुना गया मेर कोशोटी पर कितना खरत उतरता है ये तो वक्त ही बताएगा अपने साथी कैमरामेन राजी ठाकूर के साथ मेमनिश कुमार खबर इंडिया 7 साहन को देश प्रदेश की बड़ी खबरों को देखने के लिए खबर इंडिया 7 को सबस्क्राइब कीजिए और अपने मोबाइल पर सबसे पहले और फ्री में खबर देखने के लिए बैल आइकन दबाएं